Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, 10 May RRB NTPC CBT two exam का FIRST SHIFT खत्म हो चुका है। ये FIRST SHIFT में जितने भी सवाल पूछे गए थे gk से, वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, सवाल पूछा गया था वायुसेना के प्रमुख कौन है, यानी जो एयरफोर्स के, इंडिया का एयरफोर्स के चीफ कौन है? विवेक राम चौधरी, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पूछा गया था गंगा नदी का सहायक नदी कौन सा है? आपके ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। इसके जो सहायक नदी हैं यमुना नदी, रामगंगा नदी, गोमती, घाघरा, सोन, गंधक, याद रखिए कोसी नदी। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था मादक पदार्थ नियंत्रण एवं अपराध की रोकथाम के लिए संयुक्त राष्ट्र कौन सी संस्था काम करती है? ओके, मादक पदार्थ का नियंत्रण और अपराध की रोकथाम के लिए संयुक्त राष्ट्र का कौन सा संस्था काम करती है? यूएनओडीसी, यानी United Nation Office on Drugs and Crime. Next next सवाल है नौसेना का प्रमुख कौन है? ये सवाल पूछा गया था, यानी जो नावल, नावल के चीफ कौन है? एडमिरल आर हरि कुमार से आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पंचायती राज ये किस अनुच्छेद में आता है, किस आर्टिकल के तहत आता है? सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 40 में आता है। नेक्स्ट दोस्तों है मौलिक अधिकार को किस अमेंडमेंट यानी किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था? सही आंसर होगा एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट के तहत इसको जोड़ा गया था। दोस्तों अगला सवाल है पर्यावरण पुरस्कार 2021 का पर्यावरण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर होगा ग्लोरिया माजी का। और नेक्स्ट है कोल्होटी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? सही आंसर इसका हो जाएगा महाराष्ट्र में बोली जाती है। दोस्तों आपके लिए एक खुशखबरी है, हमारा जो quiz kraze application है वहाँ पे ये सारे क्वेश्चन आपको मॉक टेस्ट के रूप में भी मिल जाएंगे, जितने भी सवाल आज भी पूछे गए थे, कल भी पूछे गए थे। साथ साथ 2021 और 2022 का करंट अफेयर भी टॉपिक वाइज वहाँ पे मिल जाएगा। साइंस के सारे टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिल जाएंगे। पिछले 3 साल के जितने भी ग्रुप डी में सवाल पूछे गए हैं, railway के किसी भी एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे वो साइंस का हो, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, सभी दोस्तों टॉपिक वाइज वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। हमारे quiz kraze application में इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक है, वहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों भीम का फुल फॉर्म पूछा गया था, बी एच आई एम इसका फुल फॉर्म है Bharat interface for money. Next सवाल है पहली बार पर्यावरण दिवस ये कब मनाया गया था? सही आंसर इसका होगा 5 जून 1974 को मनाया गया था। अगला सवाल है परिवेश पोर्टल का फुल फॉर्म क्या है? परिवेश पोर्टल, ये जो परिवेश का फुल फॉर्म क्या है? इसका सही आंसर है proactive and responsive facilitation by interactive and virtuous environmental single window hub, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों दादा भाई नौरोजी को ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में कब चुना गया था? सही आंसर होगा 1892 से 95 के बीच में चुना गया था, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है 126वां संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? सही आंसर होगा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10% का आरक्षण देने से संबंधित है 126वां संविधान संशोधन। नेक्स्ट सवाल है इनमें से कौन सा रोग जीवाणु से होता है? सही आंसर होगा एंथ्रैक्स। ओके, एंथ्रैक्स रोग जो है वो जीवाणु से यानी बैक्टीरिया से होता है।
नेक्स्ट सवाल है एप्पल, जो एप्पल है ये किस प्रकार का उपग्रह है? सही आंसर होगा ये एक संचार उपग्रह यानी कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है इनमें से कौन सी नदी है जो अरब सागर में गिरती है? साबरमती नदी है ये जो अरब सागर में गिरती है, ये आपके ऑप्शन में दिया गया था। नेक्स्ट नवीकरण ऊर्जा इनमें से कौन सा है? सही आंसर होगा जो आपके ऑप्शन में था सौर ऊर्जा एक नवीकरण ऊर्जा है। नेक्स्ट है भारत की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? सही आंसर होगा एम फतिमा बीबी। नेक्स्ट है विश्व की पहली हैंड रिटन नीडल बुक कौन सी है? मधुशाला। मधुशाला इसका सही आंसर होगा, ये विश्व की पहली हैंड रिटन नीडल बुक है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था कौन सा तत्व कैंसर के इलाज में उपयोगी है? सही आंसर है फास्फोरस। इसका जो नंबर है पी थर्टी टू इसको कहते हैं, ये आइसोटोप है फास्फोरस का, इसको कैंसर का इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट सवाल है किस जलवायु कार्यकर्ता यानी किस क्लाइमेट एक्टिविस्ट को 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार से नामित किया गया था? ग्रेटा थनबर्ग इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत कहाँ से हुई थी? नई दिल्ली से इसकी शुरुआत हुई थी, नई दिल्ली से आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था फिजिक्स से, बल संवेग परिवर्तन की दर से दर के अनुपाती है, ये न्यूटन के किस नियम के अनुसार है? ये न्यूटन का सेकेंड लॉ के अनुसार है। ओके, दूसरा नियम न्यूटन सेकेंड लॉ इसका सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था रत्नावली के लेखक, रत्नावली जो ग्रंथ है इसके लेखक कौन है? Harshvardhan. UNEP United Nation Environment Programme का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? नायरोबी में, केन्या का नायरोबी में स्थित है, नायरोबी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल है कंप्यूटर से पूछा गया था प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के सोर्स कोड को मशीन लैंग्वेज में कौन बदलता है? सही आंसर है कंपाइलर बदलता है। ये आखिरी सवाल है डब्ल्यूटीओ का एक सौ चौंसठवां सदस्य देश कौन सा है? अफगानिस्तान, इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अब आपको क्या करना है, हमारा quiz kraze aplication को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे इसका मॉक टेस्ट भी मिल जाएगा। साथ साथ अगर आप ग्रुप डी एग्जाम देने वाले हैं तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन रहेगा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे पिछले तीन साल के जितने भी आरआरबी एग्जाम हुए थे उन सभी का क्वेश्चन आंसर टॉपिक वाइज मिल जाएगा, इंग्लिश में भी मिल जाएगा, हिंदी में भी मिल जाएगा, पिछले एक साल का करंट अफेयर भी मिल जाएगा। तो अभी तुरंत डाउनलोड कर लीजिएगा हमारा quiz kraze aplication. धन्यवाद।